प्रिय विद्यार्थियों, नमस्कार। प्राचीन भारत के साहित्यिक स्रोतों के अंतर्गत आज हम पढ़ेंगे कालिदास। समय विवादास्पद होते हुए भी इन्हें सामान्यतः गुप्त सम्राट चंद्रगुप्त द्वितीय के समकालीन माना जा सकता है। ये महान संस्कृत कवि और नाटककार थे, जिनकी शैव धर्म के प्रति विशेष निष्ठा थी। कालिदास की कृतियाँ निम्न हैं। रघुवंश उन्नीस सर्गों में विभक्त महाकाव्य, जिसमें दिलीप से लेकर अग्निवर्ण तक चालीस इक्ष्वाकुवंशीय राजाओं का विवेचन हुआ है। उल्लेखनीय है कि इस ग्रंथ का प्रारंभ पार्वती परमेश्वरी की आराधना से किया गया है। दूसरी इनकी कृति थी कुमार संभव, सत्रह सर्गों में विभक्त महाकाव्य, जिसमें शिव पार्वती का प्रणय, विवाह तथा कार्तिकेय का जन्म संबंधी कथानक विवेचित है। ऋतु संहार, कालिदास की प्रथम काव्य रचना, जिसमें छह ऋतुओं ग्रीष्म, वर्षा, शरत, हेमंत, शिशिर एवं वसंत आदि में होने वाले प्राकृतिक परिवर्तनों एवं सौंदर्य को खंड काव्य के रूप में प्रस्तुत किया है। चौथी रचना मेघदूत, पूर्व और उत्तर मेघ में विभक्त काव्य रचना, जिसमें अलकापुरी में निर्वासित यक्ष की विरह व्यथा अभिव्यंजित है। इसी ग्रंथ में उज्जैन एवं वहां के नागरिकों के श्रृंगारिक जीवन तथा महाकाल के मंदिर का भी विवेचन है। मालविका अग्निमित्र, पांच अंकों में विभक्त नाटक, जिसमें शुंग सम्राट अग्निमित्र एवं मालविका की प्रेम कथा विवेचित है। उल्लेखनीय है कि कालिदास की इस रचना में यूनानी आक्रमण का भी उल्लेख हुआ है। विक्रमोर्वशीय पांच अंकों में पुरूरवा एवं उर्वशी की प्रेम कथा का विवेचन द्रष्टव्य है। अभिज्ञान शाकुंतलम, ऋषि कण्व की पालिता पुत्री शकुंतला तथा हस्तिनापुर के शासक दुष्यंत के संयोग वियोग तथा पुनर्मिलन का सात अंकों में प्रस्तुतिकरण है। विशाखदत्त देवी चंद्रगुप्तम, यद्यपि आज यह ग्रंथ उपलब्ध नहीं है, लेकिन गुणचंद्र और रामचंद्र के नाट्य दर्पण में इसका उल्लेख हुआ है। इसकी ओर सर्वप्रथम 1923 में सिल्वा लेवी ने ध्यान आकृष्ट किया था। शूद्रक मृच्छकटिकम, जिसका शाब्दिक अर्थ है मिट्टी की गाड़ी या खिलौना। उल्लेखनीय है कि यह भारतीय इतिहास का प्रथम ग्रंथ है जिसमें राजा महाराजाओं एवं धर्म कथाओं के स्थान पर जन सामान्य का प्रतिनिधित्व है। भारवी पल्लव शासक सिंह विष्णु का समकालीन प्रसिद्ध ग्रंथ किरात अर्जुनीय अठारह सर्गों में विभक्त इस महाकाव्य में महाभारत की महत्वपूर्ण प्रसंग अर्जुन और किरात के वेश में शिव और उनका युद्ध संबंधी कथानक विवेचित है। आज इतना ही, धन्यवाद।